हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना सॉफ्ट स्किल। यूनिट नंबर वन है हमारा अप्लाइड ग्रामर एंड यूजेस। हम लोग यहाँ पे सबसे पहले देखेंगे ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस, जिसमें हम लोग सिंपल टू कंपाउंड करेंगे या कंपाउंड टू सिंपल करेंगे, कॉम्प्लेक्स टू सिंपल करेंगे, कॉम्प्लेक्स टू कंपाउंड करेंगे। ये चीज़ें हम यहाँ पे इन दोनों, इन तीनों का एक दूसरे में इंटरचेंजिंग करेंगे। तो सबसे पहले हमें यह जानना जरूरी है कि सिंपल कंपाउंड सेंटेंस होते क्या हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम देखते हैं सिंपल सेंटेंस। सिंपल सेंटेंस क्या होता है? A simple sentence is also called an independent clause. It contain a subject, a verb and it express a complete thought. Basically जो सिंपल सेंटेंस होता है उसमें एक सिंगल इंडिपेंडेंट क्लॉज का यूज किया जाता है और यहाँ पे क्या होता है, ये एक सेंटेंस में कंप्लीट थॉट को एक्सप्रेस करता है। जैसे यहाँ पे हम एग्जांपल में देखेंगे, some student like to study in morning, mother order a birthday cake. तो ये हमारे क्या है, सिंपल सेंटेंस। कंपाउंड सेंटेंस की बात करें तो a compound sentence consist of two main clauses of equal importance join together with conjunction. Compound sentence में क्या होता है, दो जो हमारे दो क्लॉज होते हैं जिनकी सेम इंपॉर्टेंस होती है वो हमारे कंजक्ट हुए होते हैं थ्रू द कंजक्शन। तो यहाँ पे जैसे हम एग्जांपल में देखेंगे I like coffee, she like tea. तो यहाँ पे क्या है, दो सेंटेंस हैं जो एक दूसरे में ऐड हैं और हमारा वो बनता है एक sentence. I can go to college और स्टडी एट होम। तो ये हमारा क्या है, कंपाउंड सेंटेंस। जो हमारा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है उसकी बात करें तो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है हमारा, a complex sentence consist of an independent clause and one और मोर डिपेंडेंट क्लॉज। जो हमारा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होता है यहाँ पे एक हमारा इंडिपेंडेंट क्लॉज का यूज किया जाता है और एक या उससे ज़्यादा हमारे डिपेंडेंट क्लॉज एक साथ ज्वाइंट होते हैं। यहाँ जैसे हमने एग्जांपल में देखते हैं, after the storm hit the town, trees lay broken in the street, I am glad to know that he had succeeded. तो ये हमारा क्या आता है, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में आता है। अब सबसे पहले यहाँ पे हम लोग देखें conversion of simple sentence into complex sentence. तो हम लोग इनके जो कई मेथड्स हैं, कई अब्रॉड में इसके मेथड्स हैं, उनको सबको देखेंगे। हमने यहाँ पे एग्जाम्पल कई सारे दे रखे हैं, लेकिन हम केवल स्टार्टिंग के एग्जाम्पल ले लेके आपको समझा देंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं by expanding a word और a phrase into a noun clause. हम यहाँ पे जो हमारा बेसिकली यहाँ पे फोकस किया गया है ए नाउन क्लॉज पे, जो यहाँ पे नाउन है उस पे फोकस किया गया है। तो यहाँ पे हमने सिंपल सेंटेंस हमारे पास है, I was glad to know of his success. इसका हम कॉम्प्लेक्स में चेंज करेंगे तो कॉम्प्लेक्स में क्या होगा, I was glad to know that he had succeeded. यहाँ पे क्या हुआ, केवल नाउन में चेंजिंग लाया गया, नाउन को हम लोग एक्सपेंड किए और हमने उसको सिंपल से कॉम्प्लेक्स में बना दिया। उसके बाद हम लोग यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे और दो एग्जाम्पल्स हैं, आप इनको आप रिवीजन कर सकते हैं, इनसे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। जो हमारा दूसरा है by expanding a word और phrase into an adjective clause. यहाँ पे क्या है, हम लोग वहां पे क्या फोकस किए थे नाउन पे, यहाँ पे हमारा फोकस रहेगा एडजेक्टिव पे। तो जैसे हमारे सिंपल में एक हमें दिया गया example, a dead man tell no tales. तो हम इसको कॉम्प्लेक्स में जब चेंज करेंगे तो हमारे पास जो एडजेक्टिव है यहाँ पे नाउन है, हम उसको क्या करेंगे, एक्सपेंड करेंगे। तो यहाँ पे क्या है, a man who is dead. यहाँ पे डेड हम सीधा बोल सकते थे, लेकिन हमने इसको कॉम्प्लेक्स करने के लिए क्या वो किया, a man who is dead tells no tales. तो हमने क्या किया, डेड को हु इज डेड में मतलब उसको कन्वर्ट कर दिया। तो हमने क्या किया, इसको कॉम्प्लेक्स कर दिया। तो ये चीज हमारा है जो सिंपल टू कॉम्प्लेक्स में हमारा मेथड आता है एडजेक्टिव क्लॉज को एक्सपेंड करने के बाद। हम जो हमारा तीसरा मेथड है, तीसरे मेथड में हमारा by expanding a word और phrase into an adverb clause. यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एडवर्ब का यूज करेंगे। जैसे सिंपल में हमें दिया गया है he felt sorry on finding out his mistake. क्या हुआ कि हमने इसको क्या चेंज करेंगे, इसको हम यहाँ पे जो एडवर्ब है, जो हमारी एडवर्ब है, हम उसको एक्सपेंड करेंगे। तो हमने इसको क्या किया, यहाँ पे कॉम्प्लेक्स में जब चेंज किया, he felt sorry when he found out his mistake. तो यहाँ पे क्या हुआ, उसी चीज को यहाँ पे क्या हुआ, एक्सपेंड किया गया, थोड़ा कॉम्प्लेक्स में बनाया गया। तो ये चीज हमारा आता है एडवर्ब क्लॉज को में एक्सपेंड करके, जब हमारे किसी फ्रेज को एक्सपेंड करते हैं एडवर्ब क्लॉज में, तो ये हमारा हुआ कॉम्प्लेक्स में कन्वर्जन। उसके बाद हम देखेंगे conversion of complex sentence into simple. हमने अभी सिंपल टू कॉम्प्लेक्स किया, अब कॉम्प्लेक्स टू सिंपल करेंगे। तो वहां पे यहाँ पे हम फिर से देखेंगे by converting a noun clause into a word और ए फ्रेज। हम लोग नाउन टू यहाँ से यहाँ पे फ्रेज में कन्वर्जन करेंगे। कॉम्प्लेक्स में हमें दिया गया है I am responsible for what I do, तो ये हमारा कॉम्प्लेक्स है, हम लोग इसको सिंपल में करेंगे I am responsible for my action. यहाँ पे क्या हुआ कि उसको सिंपल में चेंज कर दिया गया। और यहाँ पे एक एक एग्जाम्पल दिया गया, ही वा कॉम्प्लेक्स का है, he wanted to know why he had been dismissed. तो यहाँ पे सिंपल में जब उसको हम कन्वर्ट करेंगे तो he wanted to know the reason for his dismissal. तो ये चीज यहाँ पे क्या हुआ, हमारा simple sentens में आता है। फिर हम इसको करेंगे by converting an adjective clause into word और ए फ्रेज। तो यहाँ पे क्या हुआ, हम किसी एडजेक्टिव का भी यूज करेंगे, वहां पे भी हमने एडजेक्टिव और जो हमारे नाउन है उनको यूज किया था, यहाँ पे भी हम उसको उल्टा यूज करेंगे। तो हमने कॉम्प्लेक्स में हमें जो एक सेंटेंस दिया गया है all that glitters is not gold. यहाँ पे सिंपल में जब कन्वर्ट करेंगे तो all glittering thing are not gold. तो ये हमारा क्या है, सिंपल में कन्वर्जन हुआ। उसके बाद हमारे पास है by converting a adverb clause into a word और फ्रेज। तो इसको हम लोग कॉम्प्लेक्स में, हमारे पास यहाँ पे एग्जांपल है you may do it when you please. हमने सिंपल में जब चेंज किया तो सिंपल में हमारे पास आया you may do it at your pleasure. तो ये हमारा क्या है, सिंपल सेंटेंस है। हम यहाँ पे कहाँ पे फोकस कर रहे हैं, एडवर्ब पे फोकस कर रहे हैं। तो ये चीज़ें हमारी आती हैं जो कन्वर्जन में, जो हमारे सेंटेंस कन्वर्जन आता है, इसका कई बार ये एग्जाम में अभी एक्चुअली ये जो हमारा सिलेबस है अभी फर्स्ट टाइम इसमें ऐड हुआ है Soft Skills में। पहले जो इसके पहले सिलेबस था वो चेंज था, तो अभी इसमें आप कुछ कह नहीं सकते क्या चीज़ें एग्जाम में आने वाली हैं क्या नहीं आने वाली। तो जितना इसमें notes में है इसको कंप्लीट आप स्टडी करें, ये आपको डिस्क्रिप्शन में मिल भी जाएगी, वहाँ से आप इसको Download करके पढ़ सकते हैं। तो इसके बाद हम आते हैं अपने conversion of simple sentence into compound में। हम सिंपल से अब यहाँ पे कंपाउंड में चेंज करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम चेंज करेंगे by using cumulative conjunction like and not only but also E T C. तो हमने यहाँ पे ये जो हमारे कंजक्शन हैं इन सबको यूज करेंगे। तो हमने सिंपल में हमारे पास है सिंपल में taking off his cloth he jump into the river. तो हमने इसको कंपाउंड में जब चेंज किया he took off his cloth and jump into the river. यहाँ पे देखिए क्या हुआ, हम लोग ने दो, एक सिंपल सेंटेंस था, एक सेंटेंस था, हमने उसको दो सेंटेंस में बांट दिया, जो हमने उसको कंपाउंड सेंटेंस बना दिया। यहाँ पे एक और एग्जांपल है, आप इसको स्टडी कर सकते हैं। तो हमारा दूसरा मेथड है by using adversative conjunction like but still yet E T C. तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हमने जैसे हमारा जो, अ, कम्युलेटिव कंजक्शन था वहाँ पे हम लोग दो, जो दो सेंटेंस को हम लोग कंपाउंड जब बनाते थे तो वहाँ पे हम लोग एंड है, लाइक है, not only, ये सब वर्ड यूज करेंगे। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यूज करेंगे लाइक बट स्टिल येट। हमारे पास जो सिंपल का एग्जाम्पल है यहाँ पे हम देखते हैं, in spite of very bad weather they succeeded in the conquering Mount Everest. तो हम लोग इसको जब क्या करेंगे, कंपाउंड में चेंज करेंगे। तो यहाँ पे कंपाउंड में हमने चेंज करके लिखा the weather was very bad still they succeeded in the conquering mister, uh, Mount Everest. तो ये हमारा क्या हुआ, हमने इसको सिंपल से कंपाउंड में चेंज किया। और इसके कई एग्जाम्पल यहाँ पे, अ, हमने दे रखे हैं, आप उनको भी, अ, पढ़ सकते हैं। लेकिन हम लोग बेसिकली एक एक एग्जाम्पल लेके, एक जो हमारा टाइप होगा हम उसको एक एग्जाम्पल लेके पढ़ाते बताते जाएँगे, जिससे कि हमारा ज़्यादा वीडियो लेंदी ना हो। तो हमने हमारे पास यहाँ पे जो दूसरा तीसरा टाइप्स है by using an, by using an alternative conjunction like और अदरवाइज इल्स। तो यहाँ पे हमारे पास जो सिंपल है, सिंपल में हमारे पास है you must take rich diet to gain weight. इसको कंपाउंड में चेंज करेंगे तो you must take a rich diet और you will not gain weight. तो यहाँ पे क्या हुआ कि हमने इसमें और का शब्द का यूज किया, हमने उसके पहले स्टील है, बट है, ये सब यूज करते थे। यहाँ पे हमने जो कंजक्ट किया, जब किसी कंपाउंड वर्ड बनाया तो हमने यहाँ पे और का यूज किया। इसके बाद हमारा आता है conversion of compound sentence into simple sentence. यहाँ पे हम लोग कंपाउंड को सिंपल में चेंज करेंगे। तो हमारे पास यहाँ पे कंपाउंड का जो हमने पहले, सबसे पहला हमारा जो टाइप है बाय यूजिंग, अ, प्रीपोजिशनल फ्रेज। हम लोग यहाँ पे प्रीपोजिशनल फ्रेज से यूज करके इसको कंपाउंड से सिंपल में चेंज करेंगे। हमारे पास कंपाउंड में जो प्रेजेंट है, एक एग्जांपल देखते हैं। He is a Russian by birth but he speak Hindi like his mother tongue. तो यहाँ पे सिंपल में जब हमने चेंज किया, in spite of being a Russian by birth he speak Hindi like his mother tongue. दोनों का मीनिंग सेम हुआ यहाँ पे, लेकिन हमने इसको कंपाउंड से सिंपल में चेंज कर दिया। तो ये चीज हमारा आता है सेंटेंस कन्वर्जन में, जो हमारे फ्रेज कन्वर्जन आएंगे आपको एग्जाम में, ये दो, दो नंबर में, पांच नंबर में आते रहेंगे। सेकेंड टाइप हमारा है बाय यूजिंग ऑफ पार्टिसिपल। तो हम लोग यहाँ पे पार्टिसिपल से यूज करके कंपाउंड को सिंपल में चेंज करें। कंपाउंड में हमारे पास the umpire found the light poor and decided to call off the day's play. तो यहाँ पे सिंपल में जब हम लोग चेंज करेंगे तो finding the light poor the umpire decide to call off the day's play. तो ये हमारा क्या है, पार्टिसिपल यूज करके हमने यहाँ पे कंपाउंड को सिंपल में चेंज किया। हमने यहाँ पे यूज करेंगे यूजिंग इन्फिनिटिव से हम क्या करेंगे, इसको चेंज करेंगे कंपाउंड से सिंपल में। हमारे पास कंपाउंड में एग्जाम्पल दिया गया है, you must observe austerity और you will not become morally strong. यहाँ पे हम लोग जब इसको सिंपल में चेंज करेंगे तो you must observe austerity to become morally strong. तो ये हमारा क्या है, हमने यहाँ पे से कंपाउंड से सिंपल में कन्वर्जन किया। इसके बाद हमारा आता है conversion of compound sentence into complex sentence. हम यहाँ पे हमारा जो फर्स्ट मेथड है compound sentence with, uh, commutative conjunction, तो हम इससे चेंज करेंगे। कंपाउंड में हमारा दिया गया he wanted to win the, uh, prize and work hard, तो हम लोग इसको कॉम्प्लेक्स में जब चेंज करेंगे तो ही work hard so that he might win the prize. तो ये हमारा क्या हुआ, कंपाउंड से कॉम्प्लेक्स में चेंज हुआ। फिर इसके बाद हमारा जो सेकंड मेथड है compound sentence with adversative conjunction like but still however nevertheless. तो इसमें हमारा क्या है, कंपाउंड में हमें पास दिया गया है अटेंड यू क्लास रेगुलरली और you will fall short of the attendance. तो हम कॉम्प्लेक्स में जब चेंज करेंगे तो if you do not attend your class regularly you will fall short of attendance. तो ये हमारा क्या है, कंपाउंड से हम लोग यहाँ पे, ए, कॉम्प्लेक्स में चेंज किए। हमारा इसका जो थर्ड मेथड आता है compound sentence with alternative conjunction like और अदरवाइज एल्स देयरफॉर आइदर, ये हमारे क्या आते हैं, अल्टरनेटिव कंजक्शन में आते हैं। तो हमारे पास अल्टरनेटिव में जो कंपाउंड का एग्जांपल हमारे पास है, if, if I can not afford to buy many book, therefore I usually study in the library. तो हम जब इसको कॉम्प्लेक्स में चेंज करेंगे, since I can not afford to buy many books I usually study in the library. ये हमारा क्या है, कंपाउंड से हमने इसको कॉम्प्लेक्स में चेंज किया। हमारे पास यहाँ पे आया conversion of complex sentence into compound sentence. तो यहाँ बाय यूजिंग कम्युनिकेटिव कंजक्शन, यहाँ पे कॉम्प्लेक्स में हमारे पास है everybody knows that man is mortal. Compound की बात हम यहाँ पे करेंगे, जब कॉम्प्लेक्स से कंपाउंड में चेंज करेंगे तो man is mortal and this fact everybody know. ये हमारे आते हैं सब एग्जाम्पल्स हमने यहाँ पे दे रखे हैं कि कैसे हमें कॉम्प्लेक्स से कंपाउंड में चेंजेस करना है। उसके बाद यहाँ पे इसका दूसरा जो मेथड आता है by using adversative conjunction by like but still however. इसमें हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एडवर्सेटिव कंजक्शन है जैसे हमारे पास, जैसे हमारे पास कॉम्प्लेक्स में दिया गया है although they lost the match they were not disgraced. तो यहाँ पे क्या है, कंपाउंड में जब हम चेंज करेंगे तो they lost the match but they were not disgraced. ये हमारे क्या हुआ, हमने यहाँ पे कॉम्प्लेक्स सेंटेंस को कंपाउंड में चेंज किया। यहाँ पे हमारे पास by using alternative conjunction like और अदरवाइज इल्स अदर, हमारे पास यहाँ पे क्या है अल्टरनेटिव कंजक्शन का। अभी हम लोग ने वहाँ पे इसके पहले क्या किया था, जो हमारे कॉम्प्लेक्स सेंटेंस थे उसमें हमने अल्टरनेटिव कंजक्शन यूज करके कॉम्प्लेक्स में चेंज किया, कंपाउंड में बनाया। तो यहाँ पे क्या है, हम लोग कॉम्प्लेक्स से कंपाउंड में बना रहे हैं, वहाँ पे हमने कंपाउंड से कॉम्प्लेक्स में बनाया था। तो यही चीज़ें हम एक दूसरे में इंटरचेंज, हमारा जो जितना भी यहाँ पे सेंटेंस फॉर्मेशन सेंटेंस कन्वर्जन है, यही सब वहाँ पे यूज करते रहना है। तो इसके बाद हमारा आता है by using alternative conjunction like और अदरवाइज इल्स आइदर। तो इनमें हमारे पास कॉम्प्लेक्स में जो एग्जांपल है, if you don't surrender arms immediately you will not be shoot dead. हमें यहाँ पे कंपाउंड में जब चेंज किया, सरेंडर योर आर्म्स इमीडिएटली और you will be shot dead. तो ये हमारा क्या हुआ, कॉम्प्लेक्स से हमने कंपाउंड में चेंज किया। ये हमारे पास और यहाँ पे एक्सरसाइज हमने दे रखा है।
हम लोग अब देखेंगे वर्ड बिल्डिंग प्रोसेस। हम लोग वर्ड बिल्डिंग प्रोसेस में दो टाइप देखेंगे, एक हमारा सफिक्स होगा और दूसरा हमारा प्रीफिक्स होगा। हम ही, हम अभी तक जितना पढ़ चुके हैं इसका हमने notes डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल कर रखा है, आप वहां से जाकर notes को Download कर सकते हैं। इसके बाद जो पढ़ेंगे वो भी उसमें है और इसके पहले जितना पढ़ चुके हैं वो भी उसमें अवेलेबल है। सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पे हमारे पास दे बोला कि there are two types of word building process. तो हम लोग सबसे पहले देखेंगे सफिक्स, क्योंकि क्या होता है एग्जाम में दो नंबर या पाँच नंबर में पूछता है कि make some sentences, make some word by suffix method, by prefix method. तो वहाँ पे एग्जाम्पल पूछता है सफिक्स क्या होता है, प्रीफिक्स क्या होता है विथ एग्जाम्पल, तो हमें वहाँ पर लिखना होता है। तो ये पहले देखेंगे सफिक्स की डिफिनीशन क्या है।
A suffix is attach at the end of root word to form a new word. ये बेसिकली क्या होता है, किसी वर्ड के रूट मतलब किसी वर्ड के बाद में एक वर्ड जो सम सेंटेंसेस होते हैं, जो सम, जो हम सफिक्स जिसे बोलते हैं, वो अटैच होके एक नया वर्ड फॉर्म करते हैं। It can change word class and the meaning of word. ये वर्ड क्लास भी चेंज, उसी क्लास भी चेंज कर सकता है, उसकी मीनिंग भी चेंज कर सकता है। जैसे यहाँ पे अगर एग्जाम्पल में दिया गया है फिट प्लस नेस, ये जो हमारा नेस है इसे हम लोग बोलते हैं सफिक्स। ये फिट में ऐड होके इसमें क्या बना दिया, एक फिटनेस नया वर्ड बना दिया, जो कि इसकी क्लास के साथ साथ इसकी मीनिंग भी यहाँ पे चेंज हो गई। सफिक्स में भी use to form noun from verb and adjective and adjective from noun and verb. ये क्या है कि एडजेक्टिव से नाउन और नाउन से एडजेक्टिव दोनों बना। जैसे यहाँ पे हम लोग देखते हैं, हमने सब एग्जाम्पल ले रखे हैं हमारे पास, जैसे वर्ब में लिखते हैं। वर्ब में क्या है हमारे पास अपॉइंट, अपॉइंट हमारे पास पहले दिया गया है, हमने क्या किया यहाँ से प्लस मेंट किया, जो हमारा सफिक्स है हमने उसको ऐड किया, ये बन गया हमारा अपॉइंटमेंट। यहाँ पे एक्ट प्लस और हमने किया, हमारा बन गया एक्टर। जैसे हमने यहाँ और हमारे पास एडजेक्टिव में अगर ले तो हमारे पास एबल है, एबल में हमने I T Y लगा दिया, जो हमारा सफिक्स है हमारा बना दिया एबिलिटी। ये यहाँ पे थोड़ा सा जो है टाइपिंग में मिस्टेक हुई है, ये, ये आप समझ जाइए कि यहाँ से पूरा ये सेम इतना वर्ड है जितना मैं यहाँ से डार्क कर रहा हूँ, जो हाईलाइट कर रहा हूँ। तो ऐसे यहाँ पे बहुत से एग्जाम्पल हमारे पास है। नाउन में है, नाउन में हमारे पास ए आर प्लस वाई है, हमारा एरी हो गया। ये इसे हमारे वर्ब में भी है, लव प्लस एबल है हमारा लवेबल। ये सब हमारे होते हैं सफिक्स। हमने यहाँ पे क्या किया, जो है सफिक्स लगा के न्यू वर्ड को फॉर्म किया। उसके बाद हम यहाँ पे देखते हैं प्रीफिक्स। प्रीफिक्स बेसिकली क्या होता है, प्रीफिक्स मतलब यहाँ पे देखिए कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। जैसे प्री मतलब यहाँ पे प्री रखा रखा है, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, किसी वर्ड के पहले हम जो है इस प्रीफिक्स को ऐड करते हैं और वो हमारा नया वर्ड चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे ये कंफ्यूज नहीं होना कि सफिक्स को पहले ऐड करना है कि प्रीफिक्स को पहले ऐड करना है। प्री मतलब यहाँ पे प्री लिखा है तो मतलब ये पहले, सफिक्स मतलब उसको आप नहीं लीजिए, आप एक को चुन लीजिए, दूसरा ऑटोमेटिकली पता ही चल जाएगा कि एक ये हो गया तो एक दूसरा ही होगा। Prefix are use to beginning of a root word having proper and logical meaning. हम लोग इसको सबसे पहले ये शुरू में ऐड करते हैं, जैसे हमारा डिस है, हमने इसको एडवांटेज में जोड़ दिया तो हमारा बन जाएगा डिसएडवांटेज, ये हमारा बन गया नया वर्ड। सुपर में हमने सुपर प्लस नेचुरल, हमारा जो सुपर है प्री, ये हमारा प्रीफिक्स है, हमने इसमें लगा दिया नेचुरल में, ये हमारा बन गया सुपर नेचुरल। एक्स्ट्रा में हमने लगा एक्स्ट्रा लगा दिया, हमारा प्रीफिक्स है ऑर्डिनरी में, हमारा बन गया एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। तो ये थोड़ा सा यहाँ पे टाइपिंग में मिस्टेक हुई है, काफ़ी ज़्यादा मिस्टेक हो गई है यहाँ पे, तो इसको आप अपने से करेक्शन कर लीजिएगा, अपने से आप समझ लीजिएगा। जैसे हमारा यहाँ पे इम हमने लगाया प्लॉसिबल में, तो ये बन गया हमारा इम्पॉसिबल। तो ये हमारा क्या होता है, प्रीफिक्स होता है। हम लोग जैसे हिंदी में पढ़ते थे, सत्य में हमने आ लगा दिया तो हमने असत्य बन गया, मीनिंग चेंज हो गई वहाँ पे, तो ये चीज़ें हमारा होता है प्रीफिक्स। इसके बाद हम देखते हैं सिनोनिम्स। सिनोनिम्स का सिनोनिम्स तो हमको पता ही है सिनोनिम्स क्या होता है। हिंदी में अगर इसे बोलते हैं सिनोनिम्स को तो पर्यायवाची, मतलब एक ही वर्ड का जो सेम मीनिंग का दूसरा नाम से हम जिसे बोलते हैं वो हमारा होता है पर्यायवाची। हिंदी में हमने अभी तक पढ़ रखे हैं, क्योंकि जो लोग अगर प्रीवियस यूपी बोर्ड से आते हैं या बिहार बोर्ड से, जितने भी स्टेट बोर्ड से आते हैं, हिंदी माध्यम से आते हैं, तो वो लोग सिनोनिम्स पर्यायवाची बहुत अच्छे से वर्ड समझते हैं। यू सी बी एस ई वाले थोड़ा कम समझेंगे कि वो लोग हिंदी का यूज नहीं किए, लेकिन ये जो इतने स्टेट बोर्ड हिंदी मीडियम वाले हैं ये अच्छे से समझेंगे। तो सिनोनिम्स बेसिकली वही होता है, synonyms are the word that are similar और have a related meaning of another word. ये हमारा सिनोनिम्स होता है। यहाँ पे हमने जैसे एग्जाम्पल में लिया ही हैज सरप्लस मनी, तो यहाँ पे हमने क्या है सरप्लस का जो हमारा सिनोनिम्स होता है हमने excess, he has excess money. हमारे पास और यहाँ पे एग्जाम्पल है he was the convince of the genuineness of his work. यहाँ पे क्या है कि हमने इसको चेंज किया, हमने यहाँ पे क्या किया इसमें he was convince of the authenticity of his work. तो ये हमारा क्या हुआ यहाँ पे सिनोनिम्स हो गया। हमने यहाँ पे अब इसके बाद हम एंटोनिम्स देखते हैं। एंटोनिम्स भी हमें पता है कि एंटोनिम्स क्या होता है, विलोम शब्द हिंदी में। तो हमने यहाँ पे क्या है एंटोनिम्स हमने यहाँ पे सम वर्ड यहाँ पे दे रखे हैं, वर्ड जो हैं इनके सिनोनिम्स, इनको एंटोनिम्स। देखिए बेसिकली सिनोनिम्स एंटोनिम्स बहुत टाइप्स होते हैं, तो आप यहाँ पे अंदाजा नहीं लगा सकते कि कौन सा एग्जाम में आने वाला है। तो ये चीज़ क्या होती है, ये नॉलेज से, ये चीज़ में आपके जितना ही नॉलेज में रहेगा। और ये क्वेश्चन दो से पाँच नंबर में आते हैं, ये दो नंबर में, दो नंबर में पूछ लेगा कि सम वर्ड दे देगा, उनके एंटोनिम्स और सिनोनिम्स पूछ लेगा। तो ये ज़्यादा नंबर में नहीं आते हैं, लेकिन ये है कि ये चीज़ें आपको अगर पहले से आती हैं या और आप थोड़ा सा डीप में पढ़ते हैं और ज़्यादा वर्ड्स आप पढ़ते हैं तो आपको जानकारी में, क्योंकि इतने मैंने थोड़े से एग्जाम्पल दे दिया, कोई ज़रूरी थोड़ी है कि इन्हीं में से ये आए। अब हम देखते हैं हमारा जो आता है होमोफोन। होमोफोन होता क्या है? होमोफोन हमने यहाँ पे लिख रखा है इसकी definition. Homophone are the two or more word that share same pronunciation but which have different spelling और मीनिंग। बेसिकली क्या होता है कि जो होमोफोन होता है इसका हम प्रोनाउंसिएशन सेम होता है, लेकिन हम इसकी स्पेलिंग और मीनिंग क्या होती है, चेंज होती है। हमने जैसे यहाँ पे एग्जांपल में लिया है the word here, here and here, दोनों का अगर प्रोनाउंसिएशन देखा जाए एच ई ए आर और एच ई आर ई का प्रोनाउंसिएशन सेम है, लेकिन इन दोनों की मीनिंग क्या होती है, मीनिंग चेंज होती है। होमोफोन्स भी homophones because because they mean completely different thing even thought they sound similar. In case, in some case homophones have the same spelling, some cases में स्पेलिंग सेम हो जाती है। जैसे हम यहाँ पे अगर देखें, हम दियर, दियर को भी पढ़ते दियर, हम T H E I R को भी दियर बोलते हैं, और जब हम लोग शॉर्ट में लिखते हैं दे आर, तो हम यहाँ पे भी दियर शब्द बोलते हैं। लेकिन इन तीनों की अगर मीनिंग देखी जाए तो डिफरेंस होती है। टू हमने टी ओ वाला, टी डबल ओ वाला, टू, टू डब्ल्यू ओ वाला, तीनों का मीनिंग यहाँ पे सेम हो जाता है। वो यहाँ पे B H O U G H, अब बी डब्ल्यू ओ डब्ल्यू, ये सब सेम। ये तो जितने वर्ड यहाँ पे हमने देखे हैं सब सेम है। सेल, सेल, लेकिन दोनों की सबकी क्या होती है, स्पेलिंग से अलग होती है। सी एस ई ए वाला सी जो समुद्र हम सी देखने वाला, क्या यहाँ पे सब चेंज है। बियर, बेयर, क्या ये एकदम इस, इनके जो प्रोनाउंसिएशन है एकदम सेम है, लेकिन मीनिंग अलग है। तो ये हमारा क्या आते हैं होमोफोन में। इसके बाद हम देखेंगे होमोनिम्स क्या होते हैं। होमोनिम्स क्या होते हैं तो हम यहाँ पहले देखते हैं। The word homonym was derived from the Greek word of homonymous which meaning having the same name. In simple term homonyms are those word that have the same spelling और pronunciation but completely different meaning and function. Basically यहाँ पे क्या होता है, स्पेलिंग और प्रोनाउंसिएशन दोनों सेम होता है, लेकिन इसकी मीनिंग केवल चेंज होती है। यहाँ पे हमेशा जो हमारे होमोनिम्स रहेंगे उनकी मीनिंग जो है और से अलग रहेगी और हमारी स्पेलिंग और प्रोनाउंसिएशन सेम रहेगी। जैसे हमने यहाँ पे वर्ड ले रखे हैं, हमने यहाँ पे वर्ड हमारे पास होमोनिम्स में है bear, B E A R. यहाँ पे अगर देखा जाए पार्ट ऑफ स्पीच की बात, तो ये हमारा, हम अगर देखें नाउन में, नाउन में हमारा a large wild animal, they saw a black bear. यहाँ पे हमने एक सेंटेंस बनाया, they saw a black bear, मतलब उन्होंने एक काला भालू देखा, वे वे काला भालू देखें। लेकिन यहाँ पे अगर वर्ब में हम देखें तो being able accept to and deal with the something. यहाँ पे देखिए एक नया सेंटेंस में यहाँ पे क्या है, you will have to bear the pen. यहाँ पे क्या है, बियर का दूसरा मीनिंग आ रहा है, यहाँ पे दूसरा मीनिंग आ रहा है, लेकिन इसकी जो प्रोनाउंसिएशन स्पेलिंग सेम है। इसी तरह यहाँ पे अगर देखें राइट में, तो राइट में हम यहाँ पे देखें you are right, Meena sat on the right, मतलब यहाँ पे एक राइट साइड की बात की गई है, एक सही गलत की बात की गई है। तो ये क्या है, प्रोनाउंसिएशन और स्पेलिंग दोनों सेम है, लेकिन इनकी जो मीनिंग है वो चेंज है। अब हम लोग आते हैं new word formation. New word formation का मतलब क्या होता है, हम कैसे नया वर्ड किसी पुराने वर्ड से, किसी दो पुराने वर्ड से नए वर्ड को हम लोग फॉर्म करते हैं। तो हमारा सबसे पहले आता है कंपाउंडिंग, जो मेथड है कंपाउंडिंग। बेसिकली देखिए कंपाउंडिंग से नाम से ही पता चलता है, कंपाउंडिंग मतलब दो को हम कंपाउंड कर रहे हैं। तो हमने यहाँ पे क्या लिया, बुक प्लस केस से हमने क्या बनाया, book case. Sing sign plus plot से हमने क्या बनाया, sign post. Watch plus man से हमने क्या बनाया, वॉचमैन, वॉचमैन। ये हमारा क्या होता है, कंपाउंडिंग में आते हैं। हमारे पास यहाँ पे क्या हम देखते हैं, हमने डेरिवेशन। डेरिवेशन हमें हमने इसके जो पहले देखा प्रीफिक्स और सफिक्स से जो हम लोग, अ, फ-, फॉर्म करते थे, हम नए सेंटेंस बनाते थे, तो वो हमारा आता है डेरिवेशन में टाइप में। तो उसमें क्या होता है, this process is normally done through the suffixation and prefixation. तो इसको हमने पहले भी स्टडी कर रखा है, यहाँ पे भी एक बार देख लेते हैं सफिक्स से कैसे बनाते हैं, प्रीफिक्स से कैसे बनाते हैं। तो हमने यहाँ पे देखिए सफिक्स में क्या है, हमने बाद में लगाया अर्जेंट प्लस सी वाई हमने लगाया, अर्जेंसी हमने बना दिया। यहाँ पे हमने आई आर पहले लगाया, रिस्पॉन्सिबल में हमारा बन गया इररिस्पॉन्सिबल। तो ये हमारा क्या आता है, डेरिवेशन टाइप जो हमारा है न्यू वर्ड फॉर्मेशन में उसमें आता है। इसके बाद हमारा जो मेथड आता है कन्वर्जन। कन्वर्जन में बेसिकली क्या होता है, हम लोग किसी एक वर्ड को कन्वर्ट करते हैं एक फॉर्म से। जैसे हम लोग पहले पढ़ रखे हैं कि फर्स्ट फॉर्म किसी वर्ड की, सेकेंड फॉर्म, तो वो हमारा क्या आता है कन्वर्जन में। जैसे हमने ईमेल को यहाँ पे क्या लिखा है, ईमेल लिखा है। अब हम आते हैं ब्लेंडिंग। ब्लेंडिंग में क्या होता है, हम किसी दो वर्ड को साथ में मिक्स करके नया वर्ड फॉर्म करते हैं। जैसे हमने यहाँ पे क्या बनाया, हमने यहाँ पे बनाया चैनल प्लस टनल, हमने इस दोनों को ऐड किया, हमने यहाँ पे बनाया चैनल। ये क्या हुआ, नया वर्ड हमने यहाँ पे इन दोनों का हमने इसका सम वर्ड लिया, सम वर्ड इसका लिया और हमने यहाँ पे इसको नया वर्ड फॉर्म किया। मोटर प्लस होटल में हमने बनाया क्या, मोटेल। हमने वर्क प्लस एल्कोहोलिक में हमने क्या बनाया, वर्क एल्कोहोलिक। ये हमने एक नया वर्ड बनाते हैं, मतलब जब हम ब्लेंड करते हैं किसी दो वर्ड को, ब्लेंड, ब्लेंड मतलब मिक्सिंग हो जाता है, सेम उसका नाम। अब हमारा आता है एब्रीवेशन। एब्रीवेशन में बेसिकली क्या होता है, हम लोग किसी वर्ड को, किसी जो वर्ड होते हैं हम उसको शॉर्ट बोल कर देते हैं। जैसे यहाँ पे हम देखते हैं तो पैरामेबुलेटर, इसको हमने क्या बोल दिया, प्राइम, तो हमने क्या किया, इसको शॉर्ट कर दिया। हम अब आ रहा दूसरा जो आता है क्लिपिंग। क्लिपिंग में बेसिकली क्या करते हैं हम लोग, किसी वर्ड को जैसे दिया है हम लोग वहाँ पे कुछ वर्ड को क्लिप करते हैं। हम कुछ वहाँ पे basically this mean literally clipping the word which mean the cutting the word to make it the shorter. हम लोग किसी वर्ड को कट कर देते हैं, उसको शॉर्ट बना देते हैं। जैसे हम यहाँ पे एडवर्टीजमेंट को हम लोग एडी लिखते हैं, हैम बर्गर को हम लोग बोलते हैं बर्गर, डेमॉन्स्ट्रेशन को हम लोग बोलते हैं डेमो। तो ये क्या चीज़ है, हमने क्लिप कर दिया, इसके सम पार्ट को क्लिप करके नया वर्ड का फॉर्मेशन किया। फिर हम यहाँ पे आते हैं एक्रोनिम। एक्रोनिम्स क्या होते हैं, एक्रोनिम्स क्या होते हैं, acronyms which are the form from the, uh, form of abbreviation or word form by using only the first letter of the word. By creating an acronym we are reducing the meaning of whole, uh, phrase or a sentence to a single word. Let us see the popular example. यहाँ पे जैसे हम लोग क्या करते हैं, लॉफिंग, हम लोग किसी को बोलते हैं लॉल है क्या, तो उसका मतलब क्या होता है, लाफिंग आउट लाउड। हम लोग बहुत से कम, बहुत कम लोग इसका लॉल का फुल फॉर्म जानते होंगे। जैसे हम लोग बेसिकली इसका मतलब ये होता है शॉर्ट फॉर्म, किसी बट जो किसी जो वर्ड है सेंटेंस है उसका जब हम लोग शॉर्ट फॉर्म यूज करते हैं। हाँ, कि ये कॉलेज का नाम जैसे रहता है Curate institute of management and technology, तो हम लोग उसका क्या बोलते हैं, ए I am T, तो उसको हम लोग शॉर्ट बोलते हैं। यूनाइटेड नेशन है हमारा, हमने यू एन बोलते हैं। रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग को हम लोग रडार बोलते हैं। तो ये क्या हमारा शॉर्ट फॉर्म लिखना होता है। अब हमारा आते हैं नॉवल क्रिएशन। नॉवल क्रिएशन क्या होता है? This is basically mean of coming up with a completely new word without any process. Basically यहाँ पे क्या होता है, जब न्यू वर्ड का फॉर्मेशन होता है बिना किसी पुराने वर्ड को यूज करके, तो हमारा आता है नॉवल क्रिएशन। क्रिएशन का मतलब यहाँ से है कि कोई नई चीज़ को क्रिएट करना। जैसे हमारा पजल है, बैस है, गैजेट है, तो ये हमारा गैजेट, गैजेट है, तो ये हमारे सब क्या आते हैं न्यू नॉवल क्रिएशन वर्ड्स में, जो हमारा एक वर्ड फॉर्मेशन मेथड है उसमें आते हैं। क्रिएटिंग रीस्पेलिंग, नई स्पेलिंग क्रिएट करना, जैसे हमारा बिकॉज है, बिकॉज को हम लोग क्या क्या लिखते हैं, बी ओ सी जेड, हमारे फॉर एवर को हमने फॉर ईवा लिख दिया, तो ये हमारे क्या आते हैं, लाइट को हमने एल आई टी में चेंज कर दिया। तो ये जो न्यू हमने क्रिएट रीस्पेलिंग करते हैं, उसमें स्पेलिंग में चेंजेस करके जब करते हैं तो वो हमारे आते हैं creating respelling form of new word formation. Loan word में क्या होता है, in linguistics a loan happen when we take a word directly from the foreign language. जब हम लोग फॉरेन लैंग्वेज से कोई वर्ड लेते हैं, जैसे हमारा आता है सोलो, पिज्जा, तपास, तो ये हमारे क्या आते हैं, लोन वर्ड्स में आते हैं। अब हमारा आता है select word power. Select word power basically को होता क्या है, जब हम लोग किसी वर्ड को आगे चेंज करके नए वर्ड फॉर्म कर, जैसे हमने यहाँ पे अवेल लिया, अवेल से हमने क्या बनाया, अवेलेबल, अवेलेबल से फिर क्या बनाया हमने, अवेलेबिलिटी। तो ये हमारे क्या होते हैं, सेलेक्ट वर्ड पावर, ये भी एक बेसिकली न्यू वर्ड फॉर्मेशन का फॉर्म होता है। तो हमने ये चीज़ देखा। अब हम लोग यहाँ पे देखें कॉन्कॉर्ड। कॉन्कॉर्ड बेसिकली क्या होता है, हम लोग यहाँ पे देखें concord subject verb agreement. Basically इसका मीनिंग ये होता है कि जब हम लोग कोई सेंटेंस फॉर्म करते हैं तो वहाँ पे कुछ एग्रीमेंट्स होते हैं सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में, तो उसे हम लोग कॉन्कॉर्ड बोलते हैं। Concord is a broad term mean agreement between the subject and verb as well as other element of the clause structure. Some rule of agreement are discussed below. तो हमने पास यहाँ पे क्या है, subject verb agreement. Subject verb agreement basically क्या होता है, हमारे पास यहाँ पर this is a the agreement between the subject and predicator और verb. The rule of here state that हमारे पास यहाँ पे होता है when the subject is singular the word should be singular, when the subject is plural the word should be plural. तो ये हमारा क्या होता है, subject verb agreement. इसके कई टाइप्स होते हैं हमारे पास यहाँ पे। यहाँ पे अगर देखा जाए सम स्पेसिफिक रूल यहाँ पे दिया गया है, concord a pair of agreement. When the phrase a pair is used as a subject, it creates a singular and attract a singular verb that is a pair of scissor on the table. तो ये हमारे सब क्या आते हैं, कॉन्कॉर्ड होता है। तो हमने इस यूनिट में कंप्लीट जितना हमारा सिलेबस था, new syllabus हमारा AKTU का था, हमने पूरा कंप्लीट स्टडी किया, ये notes आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप इसको Download करके रिवीजन कर सकते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।